Hello students, welcome to bamsclasses dot com. आज का हमारा लेसन है शोष रोग के ऊपर, यानी जिसको हम कंजम्पशन बोलते हैं या फिर एमेसिएशन भी हम इसको बोलते हैं, ठीक है। तो इस व्याधि को हम बहुत ही इजी तरीके से और बहुत ही अच्छे से सीखेंगे। तो सबसे पहले हम इस व्याधि का परिचय पढ़ेंगे, इसका निदान, संप्राप्ति, भेद, सामान्य लक्षण, साध्य साध्यता, सब कुछ हम इस लेसन में क्लियर करेंगे। तो सबसे पहले हम इस व्याधि का परिचय पढ़ते हैं। देखिए, आचार्य चरक ने इस शोष रोग को अलग से नहीं माना, उन्होंने अलग से इसका कोई वर्णन नहीं किया है। उनके अनुसार क्या है, जो राजक्षमा है और शोष है ये दोनों एक ही रोग है। और इस उन्होंने इस प्रकार से माना है कि जो शोष रोग है उसी के बाद rajyakshmarog हो जाता है। यानी अगर किसी व्यक्ति को शोष रोग हुआ है तो उसके कुछ काल बाद, यानी कुछ समय बाद क्या है, उसको rajyakshmarog हो जाएगा, ठीक है। तो राज आचार्य चरक ने ये चीज़ मानी है, पर आचार्य सुश्रुत ने क्या है, इस शोष रोग को अलग से माना है, एक अलग अलग व्याधि माना है और पूरा एक्सप्लेन भी किया है। तो इस पूरे चैप्टर में क्या है, इस पूरे लेसन में हम जो चीज़ पढ़ेंगे वो आचार्य सुश्रुत के अनुसार पढ़ेंगे। इस देखिए, सबसे पहली चीज़ क्या, शोष रोग में होता क्या है। शोष रोग में मुख्यतः धातु का और बल का क्षय हो जाता है, ठीक है, यही इसका मुख्य कारण है। अगर हमारी धातुएं कम हो गई, हमारा बल कम हो गया, तो ये शोष रोग उत्पन्न हो जाता है, ठीक। अब हम इसका निरुक्ति पढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहली चीज़ क्या है, जो ये ये शोष रोग है ये राजक्षमा से भिन्न है, अलग है, ठीक। दूसरी चीज़ क्या है, शोष का मतलब हो है कि शोषण करना, यानी हमारी धातुओं का शोषण हो रहा है, हमारे बल का शोषण हो रहा है, जिसकी वजह से शरीर में दुर्बलता आ रही है। तो मुख्यतः क्या हो रहा है कि हमारी धातुएं कम होने की वजह से, शरीर का बल कम होने की वजह से कमजोरी जो आ रही है वो क्या है, वही शोष है, उसी से क्या है, शोष उत्पन्न हो रहा है, यानी हमारी धातुओं का शोषण हो रहा है, ठीक है। तो शोष रोग से क्या है, सीधा हम मानते हैं शोषण करना, हमारी धातुओं का शोषण हो रहा है तो शोष रोग उत्पन्न हो जाता है, ठीक। अब हम निदान पर ध्यान देते हैं। देखिए, आचार्य सुश्रुत के अनुसार क्या है, जो इसके निदान माने गए हैं वो माने गए हैं अति व्यवाय, यानी बहुत ज़्यादा क्या मैथुन कर लेना, ठीक है, जिसकी वजह से शुक्र का क्षय हो जाता है। दूसरा है शोक, बहुत ज़्यादा शोक करने की वजह से क्या होता है, मज्जा जो हमारी धातु है उसका क्षय हो जाता है। वृद्ध अवस्था, देखिए एक तो वृद्ध अवस्था क्या होती है कि देखिए सबको बूढ़ा होना है, है ना, समय के अनुसार। पर क्या होता है, हमारे कुछ आचार व्यवहार ऐसे होते हैं, हमारा आहार, हमारा विहार कुछ ऐसा होता है, रहने का तरीका या फिर हमारा खान पान कुछ ऐसा होता है जिसकी वजह से हमारी जो बॉडी है वो समय से पहले ही क्या होने लगती है, बूढ़ी होने लगती है। देखिए, आपने बहुत सारे हीरो को देखा होगा जो एक्टर्स होते हैं, वो क्या बहुत फिट रहते हैं, अपनी पूरी डाइट पे कंसंट्रेट करते हैं, अच्छा खाते हैं, अच्छा एटमॉस्फेयर वो अच्छे एटमॉस्फेयर में रहते हैं, तो उसकी वजह से क्या जो उनकी एग्जैक्ट एज होती है वो उससे थोड़ा ज़्यादा जवान दिखते हैं। और जो लोग अपने आहार विहार का बिल्कुल भी ध्यान नहीं देते उनकी एज क्या, अगर वो फोर्टी के हैं तो वो अप्रॉक्स फिफ्टी के लगते हैं, अगर वो फिफ्टी के हैं तो वो सिक्सटी के सेवेंटी के लगते हैं। यानी हम अपनी एज से ही क्या पहले वृद्ध होने लगते हैं। तो उस अवस्था में भी क्या ये हो सकता है, ये शोष रोग हो सकता है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो अस्थि क्षय होने की वजह से होता है, ठीक है। दूसरा क्या, अब चौथा क्या है, अति व्यायाम, यानी बहुत ज़्यादा एक्सरसाइज करने की वजह से, वजह से क्या हो सकता है, मेद धातु का बहुत ज़्यादा नाश होने की वजह से ये रोग हो सकता है, ठीक। दूसरा क्या है, अध्वगमन, यानी आ, ऐसा गमन जो नहीं करना चाहिए, बहुत ज़्यादा हमने मात्रा में कर लिया, बहुत अधिक मात्रा में कर लिया, अध्वगमन कर लिया, जिससे कि क्या हमारी मांस धातु का क्षय हो जाता है। जैसे कि बहुत ज़्यादा हमने अननेसेसरी रनिंग कर ली है, बहुत ज़्यादा, ठीक है ना, या फिर हमने स्टेयर्स को बहुत ज़्यादा चढ़ा है, जिसकी वजह से हमारी मांस का क्या हो जाता है, क्षय हो जाता है और ये शोष रोग हो सकता है, ठीक। उसके बाद क्या है, उपवास या फिर व्रण, इसकी वजह से क्या होता है, रक्त का क्षय हो जाता है, जो जिसकी वजह से ये शोष रोग हो सकता है। और क्या है, उर्छत, यानी उर्छत की वजह से भी क्या रक्त क्षय होगा, जिसकी वजह से ये शोष रोग हो सकता है। अब हम सम, आ, ये संप्राप्ति पढ़ते हैं, सामान्य संप्राप्ति। देखिए क्या है, उपरोक्त जितने भी निदान हमने अभी तक पढ़े हैं उनके सेवन से क्या होता है, धातु का अनुलोम गति में और प्रतिलोम गति में दोनों ही क्रम में क्या हो सकता है, धातुओं का क्षय हो सकता है और ये शोष रोग उत्पन्न हो सकता है। देखिए अनुलोम गति यानी असेंडिंग ऑर्डर, यानी रस, रक्त, मांस, मेद, अस्थि, इस प्रकार से क्या है अपवर्ड डायरेक्शन में धातुओं का क्षय होने लगता होने लगता है। पर प्रतिलोम गति क्या होती है, यानी डिसेंडिंग ऑर्डर, यानी शुक्र घटेगा, हमारी अस्थि घटेगी, हमारे मज्जा, मेद, ये सब इस तरीके से डिसेंडिंग ऑर्डर में घटने लगेगा, ठीक। तो ये दोनों गति में दोनों ही प्रकार से हो सकता है, यानी अनुलोम गति में भी हो सकता है, प्रतिलोम गति में भी हो सकता है, दोनों प्रकार से क्या धातुओं का क्षय हो सकता है। अब हम इसके भेद पढ़ेंगे। देखिए आचार्य सुश्रुत के अनुसार क्या है, शोष को सात प्रकार से माना गया है, इन सात भेद इसके माने गए हैं। सबसे पहला क्या है, व्यवाय शोष, दूसरा शोक शोष, तीसरा जरा शोष, चौथा अव अवशोष, पांचवा व्यायाम शोष, छठा क्या है व्रण शोष और सातवां क्या है उर्छत जन्य शोष, ठीक है। इस एक एक को हम आगे एक एक का एक्सप्लेनेशन हम समझ लेंगे, आगे एक एक के लक्षण क्या होते हैं, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे। अब लक्षण के लक्षण पढ़ते हैं हम। देखिए आचार्य सुश्रुत ने क्या है, जो ये शोष है इसके भेद जो माने हैं, ठीक, यानी हमने क्या अभी पीछे सात भेद माने थे और सातों भेदों को हम एक एक करके अब पढ़ेंगे। सबसे पहला है व्यवाय शोष। तो व्यवाय शोष में क्या होता है, सबसे पहली चीज़ क्या, जो हमारे सेमेन होता है, यानी जो हमारी शुक्र होता है, शुक्र धातु, जिसकी वजह से एक बच्चा पैदा होता है, यानी हमारा जो रिप्रोडक्टिव मटेरियल आप उसको बोल सकते हैं, सेमेन, ठीक है, तो उसका लॉस हो जाता है सबसे पहले चीज़। दूसरी चीज़ क्या होती है, जो हमारा पेनिस होता है उससे एक स्कैंटी सा प्रोडक्ट यू रिलीज होने लगता है, ठीक है ना, इजैकुलेशन होता है जिसको जिसके जो बहुत चिपचिपा होता है, ठीक है, यानी हमारी पेनिस से एक ऐसा मटेरियल शूट आउट होता है जो कि बहुत स्कैंटी सा होता है। जैसे फीमेल्स में लिकोरिया हो जाता है जिसकी वजह से उनको वाइट डिस्चार्ज होता है, एग्जैक्ट वही मटेरियल डिस्चार्ज नहीं होता मेल्स को, है ना, कुछ स्कैंटी सा प्रोडक्ट एक यूज मतलब रिलीज होता है, ठीक है। वो और क्या होता है मेल्स में, पेनिस में और टेस्टिस में पेन होने लगता है, ठीक। Ejaculation of blood stained semen, यानी हमारे जो सेमेन होता है उसमें से शुक्र धातु जो होता है उसमें से क्या ब्लड भी साथ में निकलता है, ठीक है ना, यानी शुक्र निकलेगा उसके साथ में क्या रक्त भी मिक्स होकर निकलता है, रेड कलर का वो निकलता है, ठीक। और क्या होता है, पांडु रोग इसमें हो सकता है, यानी एनीमिया इसमें हो जाता है, ठीक है। और जो हमारा मैथुन करने की शक्ति होती है, ठीक, वो भी इसमें क्या लॉस हो जाती है। तो ये सब क्या लक्षण है, ये अति व्यवहार करने की वजह से जो व्यवहार शोष हमें हो जाता है, ये उसके लक्षण है। अब हम पढ़ते हैं शोकजन्य लक्षण, ठीक है, यानी जो शोकजन्य की वजह से, यानी शोक करने की वजह से जो हमें शोष हुआ था उसके लक्षण हम अब पढ़ेंगे। सबसे पहले क्या होते हैं, अत्यधिक चिंता, यानी बहुत ज़्यादा हमें टेंशन होने लगती है, बहुत ज़्यादा चिंता होने लगती है, हम डिप्रेशन में जाने लगते हैं, ठीक है, ये इसका क्या है, एक लक्षण है। दूसरा क्या होता है, looseness in the hand and feet, यानी हाथ और पैर दोनों ढीले पड़ जाते हैं, दोनों में बहुत ही मतलब एक सद्यता नहीं होती, हम सद्य नहीं कर पाते एकदम, ठीक है, और हमारे हाथ और पैर क्या है, ढीले पड़ने लगते हैं। No symptom of loss of semen, यानी जो हमने अभी ये पढ़े पढ़े कि भाई सेमेन का लॉस होता है, इसमें शोक करने की वजह से ऐसा कोई सिम्टम नहीं होता, यानी हमने नेचुरली क्या मैथुन तो किया नहीं है जो हमारे सेमेन का लॉस होगा, यानी हमारे शुक्र धातु का लॉस होगा, हमने शोक किया है जिसकी वजह से हमें सेमेन का लॉस नहीं होगा, यानी हमारे शुक्र धातु का लॉस नहीं होगा। पर इसमें भी क्या होगा, इसमें भी एनीमिया होता है, यानी शोकजन्य शोष में भी क्या है इसका लक्षण एनीमिया, इसका भी क्या है लक्षण है एनीमिया। अब हम पढ़ेंगे जरा शोष के लक्षण। देखिए इसमें क्या होता है, सबसे पहली चीज़ कृशता आती है, यानी आपका शरीर कमजोर कमज़ोर होने लगता है, आपके शरीर में वीकनेस आती है, और आपके शरीर का बल, बुद्धि, वीर्य और इंद्रिय ये सब क्या दुर, दुर्बल हो जाती है, इन सब ये सब कमज़ोर होने लगती हैं और शरीर में कंपन पैदा होती है, ठीक है, और आपको अरुचि हो जाती है, यानी एनोरेक्सिया आपको हो जाता है, आपका जी मचलने लगता है इस आ, इस बीमारी में, ज़रा शोष में, ठीक है। और टूटे हुए कांस्य पात्र के समान क्या स्वर हो जाता है, यानी हमारा स्वर एकदम फटा फटा सा एक वो बोलते हैं ना कि फटे हुए बांस की तरह हो जाता है। तो बहुत ही ब्रेकिंग ऑफ वॉइस इसमें होने लगता है, फटाफटा सा हमारा गला हो जाता है, जिसकी वजह से हमारी वॉइस प्रॉपर नहीं निकलती, फटी हुई सी वॉइस निकलती है, ठीक है। और क्या होता है, इसमें ड्राई कफ भी होता है, यानी गला एकदम सूखा हुआ और कफ खांसी होती होती है, सूखी खांसी इसमें होती है। यानी ये जो सारे हमने अभी लक्षण पढ़े ये सारे क्या है, जरा शोष के लक्षण है कि हमारे शरीर कमज़ोर हो जाएगा, कंपन होगी, अरुचि हमें होगी, हमारी आवाज़ फट जाएगी, हमारे को क्या होगा, ड्राई कफ हो जाएगा, हमारे बल बुद्धि वीर इंद्रिय इन सब की क्या इन इन सब का नाश होगा और दुर्बलता हमारे अंदर आए, आएगी। सो, अब हम पढ़ेंगे अधव शोष के लक्षण। देखिए इसमें क्या होता है, सबसे पहली चीज़ फ्लेसिडिटी ऑफ बॉडी, ठीक है। तो ये सबसे पहले क्या होगा, हमारी जो बॉडी है उसमें फ्लेसिडिटी होने लगेगी। दूसरा क्या होगा, हमारी बॉडी में लंबनेस आने लगेगी, ठीक है। लॉस ऑफ लस्टर हो जाएगा, यानी हमारे शरीर का आ, मतलब नूर जिसे बोलते हैं ना, एक चमक होती है हमारे शरीर पे, फेस पे, हमारी बॉडी पे, वो चली जाएगी हमारे फेस से, हमारी बॉडी से, ठीक है ना। और ड्राइनेस हो जाएगी हमारे शरीर पे, हमारा गला सूखेगा, हमारा मुंह सूख सूखने लगेगा बार बार। तो ये सारे क्या है, ये अधव शोष के लक्षण हैं। अब पढ़ते हैं देखिए हम व्यायाम शोष के लक्षण क्या होते हैं। देखिए सबसे पहले चीज़ हमने पढ़ा है कि अति व्यायाम करने से होता है, यानी जो सारी चीज़ें हमने अधव शोष में पढ़ी हैं, यानी हमारे को हमारी <clears throat> शरीर की चमक चले जाना, कमज़ोरी आना और शरीर में सद ना रहना, ठीक है ना, फ्लेसिडिटी ना रहना, तो वो सारी चीज़ें जो हमने अधव शोष में पढ़ी है वही क्या है, व्यायाम शोष के भी लक्षण होते हैं। और व्रण शोष के लक्षण इस आ, मतलब ये जो व्रण शोष हमने पढ़ा है इसमें क्या होता है, इस शोष में अत्यधिक रक्तस्राव होता है, यानी हमारे रक्त का बहुत ज़्यादा स्राव होता है, और व्रणजन्य वेदना होती है, यानी वेदना हमारे शरीर में होती है, और जिसकी और जिसकी वजह से क्या होता है, शरीर में बहुत ज़्यादा, मान लीजिए आपको अगर पेन है तो आप बहुत ज़्यादा मेंटली डिस्टर्ब रहेंगे उस पेन को लेके, क्योंकि आपका ध्यान हमेशा पेन पे रहेगा। तो ये सारी चीज़ें क्या होगी, यानी आपको सबसे पहली चीज़ वेदना होगी और आपके रक्त का बहुत ज़्यादा स्राव होगा, ठीक। इसी की वजह से क्या होगा, ये व्रण शोष आपको हो जाएगा, ठीक है। और ये जो व्रण शोष होता है इसका कोई इलाज भी नहीं होता, ये असाध्य होता है बिल्कुल, ठीक है, ये ठीक नहीं हो सकता। अब हम पढ़ते हैं उर्क्षतजन्य शोष के लक्षण। इसमें क्या क्या होता है, देखिए रक्त पूय तथा कफ का निसरण होने लगता है, यानी डिस्चार्ज होने लगता है, ब्लड का, पस का और कफ का, इसका क्या डिस्चार्ज होने लगता है। शोणित वमन, यानी हमारी उल्टी जो हम करते हैं उसमें क्या खून आने लगता है, ठीक। पित्त का, रक्त का, असीत तथा अरुण अरुण वर्णित कफ का क्या होता, होता है, निष्ठीवन होने लगता है, ठीक है। और देखिए क्या होता है इसमें, वृक्ष स्तर में धा होने लगती है। हमने चेस्ट पे, चेस्ट का जो रीजन है हमारा, थोरेक्स रीजन है, चेस्ट है, चेस्ट के पास क्या जलन होने लगती है, ढा होने लगती है, ठीक है। और उर्सूल होने लगता है, ठीक, मूर्छा आ जाती है, यानी अनकॉन्शियस हो जाते हैं, स्वर भेद हो जाता है, हमारी आवाज़ फटने लगती है, ब्रेक होने लगती है। और मुख दुर्गंध, यानी मुख से बहुत ज़्यादा क्या है, गंदी स्मेल आने आने लगती है, दुर्गंध आने लगती है। अब हम इसकी असाध्य और असाध्यता के बारे में बात करेंगे। देखिए आचार्य सुश्रुत ने क्या है, जो व्रण शोष है उसको असाध्य माना है, और व्यवसाय शोष, व्यायाम शोष, अधव शोष और ये जो शोक शोष होता है, इस इन, इन सबको क्या साध्य माना है। और ज़रा शोष को इन्होंने याप्य माना है, यानी ज़रा शोष को क्या होगा, जब तक आप मेडिसिन उसकी ले रहे हैं तो वो ठीक रहेगा, पर जैसे आप मेडिसिन छोड़ेंगे तो अगेन वो क्या है, व्याधि वापस आपको हो जाएगी। अब देखिए क्या होता है, उर्छत जन्य जो शोष होता है उसको प्रारंभिक अवस्था में अगर किया जाए तो वो कृत साध्य होता है, यानी ठीक हो सकता है पर मुश्किल से उसको बहुत ज़्यादा ठीक करने में बहुत मशक्क़त करनी पड़ेगी। पर अगर वो थोड़ा सा भी क्रॉनिक स्टेज में पहुंच गया, अगर वो थोड़ा सा भी जीर्ण स्थिति में पहुंच गया तो ये अवस्था उसके लिए क्या असाध्य है। यानी ऐसी अवस्था में जब वो क्रॉनिक स्टेज पर पहुंच गया है तो उर्छजन्य जो ये शोष होता है ये ठीक नहीं हो सकता। यानी क्या, उर्छजन्य अगर अर्ली स्टेज में है तो वो डायग्नोस किया जा सकता है, उसको ट्रीट किया जा सकता है, उसको मैनेजमेंट उसका हो सकता है, पर अगर वो जीर्ण हो जाएगा तो उसका क्या है, ट्रीटमेंट नहीं होगा। बाकी जो हमारा व्रण शोष होता है वो असाध्य ही होता है, वो ठीक नहीं होगा, ठीक। और जो हमारा व्यवसाय शोष होता है और व्यायाम शोष होता है, अधव शोष होता है और शोक शोष होता है, ये चारों क्या है, इन सब, इन चारों को साध्य माना है। और ज़रा शोष को क्या है, याप्य माना गया, यानी ये ठीक हो सकता है, पर क्या होगा, जब तक आपका ट्रीटमेंट चलेगा जब तब तक आप ठीक रहेंगे, पर जैसे ही आपने ट्रीटमेंट छोड़ा, जैसे ही आपने दवाइयों को छोड़ा तो ये दोबारा वापस हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप गाइज ये लेसन आपके लिए हेल्पफुल रहा होगा, आपने कुछ चीज़ें इससे सीखी होंगी। और अगर आपको कोई भी इससे, इस लेसन से रिलेटेड डाउट है तो आप बिल्कुल कमेंट कर सकते हैं, और अगर आप अपना फीडबैक देना चाहते हैं तो उसके लिए भी आप कमेंट कर सकते हैं। और प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कीजिएगा। अगर आपने हमारा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब भी कीजिएगा। Thank you.